हाय फ्रेंड, मैं हूं अनूप और आप देख रहे हैं Mr.A Tech. ये वीडियो है whatsapp पर, whatsapp की नई पॉलिसी पर। अगर आपके मोबाइल में कुछ इस तरह के दिखाई दे रहा है और आपको समझ नहीं आ रहा है कि क्या है और आप एग्री वाले बटन को टच कर दिए हैं तो क्या होगा, एग्री करने के बाद डिसएग्री कैसे होगा, एग्री नहीं करने पर क्या होगा, नई अपडेट पॉलिसी में क्या क्या है, whatsapp आखिर ऐसा क्यों कर रहा, whatsapp ऐसी पॉलिसी क्यों ला रहा है, ये सब जानने के लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। देखिए, अभी जो मैसेज आ रहा है उसमें साफ-साफ लिखा है 8 फरवरी 2021 के बाद अगर आप इसकी termandprivacypolicy को एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो आप whatsapp नहीं चला सकते। जी हाँ, आप whatsapp नहीं चला सकते। 8 फरवरी 2021 के बाद सिर्फ एग्री वाले बॉटम ही आपको दिखाई देंगे। अभी जो नॉट नाउ है वो भी नहीं रहेगा। आखिर whatsapp ऐसा क्यों कर रहा है? देखिए, whatsapp facebook का ही कंपनी है। 2014 में facebook ने whatsapp को खरीद लिया था। अब facebook का कहना है मेरा तो दोनों प्रोडक्ट है, मतलब facebook और whatsapp, तो आप हमें facebook के साथ डेटा शेयर करने के लिए आप इस एग्री वाले बटन को दबाइए। whatsapp का डाटा जब facebook के साथ शेयर होगा तो आपका डेटा से facebook अपना बिजनेस चलाएगा। जी हाँ, आपके डेटा से facebook अपना बिजनेस चलाएगा। भैया अब क्वेश्चन ये है कि कौन-कौन से डाटा शेयर होंगे, आपका facebook अपना बिजनेस किस प्रकार चलाएगा, ये सब whatsapp की termandprivacypolicy पर है। तो termandprivacypolicy को चलिए देखते हैं क्या-क्या है। देखिए, whatsapp जुलाई 2012 में पहली बार अपनी टर्म एंड पॉलिसी को लाई है। उसके बाद अगस्त 2016 में, उसके बाद दिसंबर 2019 में, अब ये करंट वाला 4 जनवरी 2021 को लाया है। तो चलिए चलते हैं हम लोग google के पास और जानते हैं whatsapp की new termandprivacypolicy पर। तो चलते हैं google के पास। ये रहा google. google में टाइपिंग करते हैं whatsappnewprivacypolicy। ये फर्स्ट वाला लिंक टच करते हैं। देखिए whatsapp privacy policy आ गए हैं। बहुत लंबा है, इसको पढ़ने में बहुत ही लंबा समय लगेगा, तो हम लोग जो इम्पोर्टेंट है उसी पर डिस्कस करते हैं। देखिए यहाँ लिखा है इंफॉर्मेशन यू प्रोवाइड, मतलब आपके द्वारा दी जाने वाली जानकारी, जैसे मोबाइल नंबर, प्रोफाइल नेम, ये दोनों इंफॉर्मेशन दिए बिना आप whatsapp नहीं चला सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है योर मैसेजेस। इसमें लिखा है कि आप जो नॉर्मल मैसेज करते हैं वो सर्वर पर स्टोर नहीं होते हैं, लेकिन मैसेज डिलीवर नहीं होने पर सर्वर पर ही रह जाता है। ठीक है, उसके बाद है अनडिलीवर्ड मैसेजेस, मतलब अगर आप किसी पर्सन को whatsapp पर मैसेज करते हैं और वो मैसेज डिलीवर्ड नहीं होता तो वो मैसेज whatsapp के सर्वर पर चला जाता है। 30 दिन तक आपके मैसेज को इनक्रिप्टेड फॉर्म में whatsapp अपने सर्वर में रखते हैं। 30 दिन से ज़्यादा होने पर whatsapp डिलीट कर देता है, ठीक है। उसके बाद है मीडिया फॉरवर्डेड, जो आप मीडिया फोटो इमेजेस जो भी भेजते हैं वो भी सर्वर में चला जाता है इनक्रिप्टेड फॉर्म में, ठीक है। इनक्रिप्टेड का मतलब होता है कि आपका जो चैटिंग है या फिर कुछ डाटा है, फोटो जो भी है, वो किसी पर्सन को देते हैं तो आपका और वो पर्सन के बीच ही रहता है। whatsapp इनक्रिप्टेड फॉर्म में रख देता है, whatsapp खुद उस मैसेज को नहीं पढ़ पाता है। इसीलिए इसमें देखिएगा कभी इसमें इस टाइप का लिखा रहता है इनक्रिप्टेड, इसका मतलब एंड टू एंड whatsapp अपनी सेवा को एंड टू एंड इनक्रिप्टेड की सुविधा देता है। मतलब आपके मैसेज को एंड टू एंड मतलब आप और सामने वाला भेजने वालों तक ही सीमित रहता है। whatsapp इसको मैसेज को वो पढ़ नहीं पाता, इनक्रिप्टेड रखता है लेकिन वो पढ़ नहीं पाता है, ठीक है।
उसके बाद है ट्रांजैक्शन एंड पेमेंट डाटा। इसमें लिखा है अगर आप whatsapp की पेमेंट सर्विस का यूज़ करते हैं या whatsapp की सेवाएँ खरीदने में करते हैं तो आपका पेमेंट अकाउंट और ट्रांजैक्शन की जानकारी रखा जाएगा। इसमें कुछ बड़ी बात नहीं है, google पे, फ़ोन पे सभी ऐसे ही करते हैं।
नेक्स्ट है ऑटोमेटिकली इंफॉर्मेशन कलेक्टेड। इसमें आपके द्वारा सेवाएं इस्तेमाल किए जाने वाले फीचर्स जैसे मैसेजेस भेजना, कॉल करना, स्टेटस, ग्रुप का नाम, फोटो, ग्रुप की डिटेल्स, आप ऑनलाइन है या नहीं, लास्ट सीन कब है और आपने अपना डिटेल्स पिछली बार कब अपडेट किया है, ये सब इन्फॉर्मेशन whatsapp ऑटोमेटिकली आपसे ले सकते हैं। उसके बाद है डिवाइस एंड कनेक्शन इन्फॉर्मेशन। इसमें क्या है कि आपके मोबाइल का हार्डवेयर जो है, मॉडल नंबर कितना है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, बैटरी का लेवल क्या है, सिग्नल कैसा आ रहा है, मोबाइल नंबर क्या है, भाषा क्या है, टाइम जोन क्या है, आपके मोबाइल का आईपी एड्रेस क्या है, ये सब डिटेल्स बिना बताए आपको ऑटोमेटिकली whatsapp के पास पहुंच जाएगा। उसके बाद है लोकेशन। सबसे इम्पोर्टेंट है whatsapp के लिए लोकेशन। आपके मोबाइल का अगर लोकेशन पता चल रहा है तो बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा whatsapp को। आप कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, शाम को कहाँ जा रहे हैं, दिन में क्या कर रहे हैं, सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। जब आप अपनी कॉन्टैक्ट के साथ लोकेशन शेयर करते हैं तो whatsapp आपकी डिवाइस की सटीक लोकेशन लगा लेता है। लेकिन जब आप लोकेशन का यूज नहीं करते हैं, मतलब जीपीएस ऑन नहीं करते हैं, तो whatsapp एक नॉर्मल लोकेशन जैसे कौन सा सिटी है और कौन से कंट्री है, आपके आईपी एड्रेस और फ़ोन नंबर से जानकारी ले लेता है। आपके बिना बताए ये ऑटोमेटिकली whatsapp के पास चला जाता है। whatsapp की termandprivacypolicy बहुत लंबी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए हैं, आप वहां जाकर रीड कर सकते हैं। अब बात करते हैं whatsapp आपकी जानकारी को किस तरह से इस्तेमाल करेगा।
whatsapp आपकी जानकारी किस तरह इस्तेमाल करेगा? आपके द्वारा दी गई जानकारी facebook कंपनी के प्रोडक्ट के साथ जोड़ा जाएगा। मतलब आपका जो छोटा छोटा इन्फॉर्मेशन होता है वो facebook कंपनी के जो प्रोडक्ट जुड़ा हुआ है उनसे शेयर करके आपका इन्फॉर्मेशन वहाँ दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन whatsapp अभी आपको दी गई जानकारी का किसी थर्ड पार्टी को नहीं देगा, ठीक है। भविष्य में भी ऐसा योजना नहीं है, भविष्य में भी नहीं करेगा। लेकिन अगर whatsapp ऐसा करता है तो इस प्राइवेसी पॉलिसी को वो अपडेट करेंगे। अब बात करते हैं, कुछ लोग इसको एग्री कर लिए हैं, मतलब इस पॉलिसी को एग्री कर लिए हैं, नॉट नाउ नहीं किए हैं, तो उनका क्या होगा? तो मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप एग्री कर दिए हैं तो इसका मतलब आपका जो डेटा है वो facebook के साथ शेयर होगा। लेकिन डिसएग्री कैसे करें? तो सिंपल फंडा ही है, आप whatsapp के सेटिंग में जाइए, वहाँ माय अकाउंट में जाइए, वहाँ पर है option delete account, delete account कर दीजिए, आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। फिर आप चाहते हैं कि whatsapp फिर से हमको चाहिए तो आप फिर से इंस्टॉल कर लीजिए, फिर से अकाउंट नंबर डालिए, ठीक है, और फिर से वही नॉट नाउ और एग्री वाला आएगा, तो एग्री वाला आप मत कीजिए, नॉट नाउ कीजिए। लेकिन 8 फरवरी 2021 के बाद सबको एग्री करना पड़ेगा, बिना एग्री किए आपका whatsapp चलेगा नहीं। आपको एक दिलचस्प बात बता दे कि दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति इलॉन मस्क, टेस्ला कंपनी और स्पेस एक्स के फाउंडर whatsapp यूज नहीं करते, वो सिग्नल का यूज करता है। जी हाँ, दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति इलॉन मस्क whatsapp यूज नहीं करता। सिग्नल एक मैसेजिंग ऐप है, whatsapp की तरह ही है। तो दोस्तों, whatsapp की नई termandprivacypolicy आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। धन्यवाद।